बच्चों इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे हल करें जहां पर आपको HCF and LCM of two numbers are one two and nine twenty four respectively, then the pair of such numbers. तो आपको इस प्रकार के कितनी संख्याओं के जोड़े मिल सकते हैं जिनका HCF कितना है बच्चों आपका 12 है और LCM इतना होना चाहिए। तो ये आप कैसे करेंगे बच्चों, बिल्कुल सिंपल रहेगा। मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा। आपके पास दो संख्या हैं, कौन सी संख्या है जैसे यहाँ पे हम समझते हैं, एक है आपका बारह एक्स और दूसरा है बारह वाई। इनका आप HCF लेंगे तो HCF में क्या आएगा बच्चों, इसका फुल फॉर्म याद करो क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इसमें हम कॉमन फैक्टर लेते हैं, यानी ऐसा फैक्टर तो यहाँ भी है, यहाँ कितना है आपका देखिए बारह, यहाँ भी बारह, तो ये आपका HCF बनेगा। यानी मैं यहाँ पे कहना क्या चाह रहा हूँ, जब भी और यहाँ पे x और y क्या रहेंगे आपके को प्राइम नंबर रहेंगे। ये को प्राइम नंबर इसीलिए इसमें कोई एक्स्ट्रा फैक्टर कॉमन नहीं आएगा क्योंकि इनमें कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है। को प्राइम नंबर का मतलब क्या है, x के फैक्टर अलग है, y के फैक्टर अलग है। ये मैं क्यों बोलना चाह रहा हूँ, क्योंकि जब भी आपको ऐसे पेयर पूछे जा रहे हैं और HCF दे रखा है तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, लेट नंबर्स, नंबर्स क्या आएंगे आपके पास, ऐसे आएंगे बारह एक्स और बारह वाई, इसके गुणा में आएगा। कैसे आएगा वो मैंने आपको बताने की कोशिश की, प्रैक्टिस करेंगे तो एकदम क्लियर हो जाएगा। HCF आता कैसे उसको समझिए। HCF आता है आपका कॉमन फैक्टर से, ऐसे फैक्टर जो यहाँ भी हो यहाँ भी हो, दोनों जगह हो, ठीक है, ओके। अब देखिए, अब आप जानते हैं product of two numbers equal to क्या रहता है, product of LCM and HCF. तो दो नंबर हमारे पास ये है बारह एक्स और बारह वाई। LCM कितना है आपका 924 है और HCF कितना है वन टू। देखिए वन टू से वन टू कैंसिल, यहाँ आ गया एक्स वाई और यह जो बच गया ये आपका हम दूसरी साइड भेजेंगे तो किस में आ जाएगा, डिवाइड में। देखिए ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में डिवाइड में जाएगा तो बारह को कैंसिल कर देगा, डायरेक्ट यहीं से हम काट देते हैं। अब बारह का इसमें हम डिवाइड करते हैं, डिवाइड कितनी बार होता है वो हम देखते हैं। सात से गुणा करते हैं, सात दो चौदह, एक के लिए चला गया, गया सात बार, आ गया चौरासी, उसके बाद आ गया आपके पास फिर सात बार गया।
सेवेंटी सेवन आ गया, किसके इक्वल टू, एक्स वाई के इक्वल टू। अब देखिए हमें क्या चाहिए, ऐसे जोड़े चाहिए। तो अब हम इसके जो फैक्टर है उसके आ, उसमें क्या लेंगे, को आ, को प्राइम फैक्टर उसको लेंगे, ठीक है। तो एक तो आपका क्या बन जाएगा, एक और सेवेंटी सेवन, ये हमेशा ध्यान रखिए जो भी है, एक तो ये आपका रह गए, दूसरा इसके हम फैक्टर करेंगे कितना आएगा, सात गुणा ग्यारह आएगा, तो सात और ग्यारह ये भी आपके क्या है, को प्राइम नंबर है। तो ऐसे पेयर आपके पास कितने बन गए बच्चों, दो पेयर बन गए, ठीक है। अब ये पेयर कैसे बने देखिए, हम यहाँ वैल्यू रखेंगे x का, तो एक ये जोड़ा आ जाएगा, बारह गुणा एक्स बारह, बारह गुणा सेवेंटी सेवन, एक ये आ जाएगा। दूसरे में या x और y का ये वैल्यू रखेंगे, ये क्या है आपका x और y के वैल्यूज है। जब वैल्यू रखेंगे तो आपके पास यहाँ पर दो आ, इस वैल्यू के लिए एक जोड़ा आ गया, फिर इसके लिए एक जोड़ा आ गया, टोटल दो जोड़े बन गए।